Hi everyone, welcome to my YouTube channel Saini ji. हाल ही में department of library and information science की ओर से nationallevel online quiz रखा जा रहा है books and authors का, जिसमें यहाँ पर fifty seventh national library week celebrate किया जा रहा है। वन वीक का इसमें Quiz कंपटीशन रहेगा। सिक्सटी परसेंट या उससे ज़्यादा स्कोर करने पे ई Certificate आपको दिया जाएगा। साथ ही हम Online webinar की बात करेंगे, impact of language on emotion and development की। अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं आपको ई Certificate दिया जाएगा एंड ये Free webinar रहेगा। अगर आप इंटरेस्टेड है तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं एक घंटे के webinar को। कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा इसके लिए और Quiz कंप्लीट कर Certificate कब और कहाँ मिलेगा, सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो के अंदर बताने वाली हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं Saini Ji पर, इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी डेली अपडेट आपको मिलती रहे। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Apply Link पर क्लिक करने पे आप हमारी एजुकेशन सुप्रीम की ऑफिशियल साइट पर विजिट करेंगे। फर्स्ट हम webinar की बात करेंगे, impact of language on emotions and development, जो Free रखा गया है department of linguistic university college of arts and social science की ओर से। यहाँ पे ये webinar उस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद तेलंगाना द्वारा रखा जा रहा है। अबाउट द webinar की बात करें, टॉपिक रहेगा impact of language on emotions and development, जो 20 नवंबर 2024 को वेनसडे वाले दिन सुबह मॉर्निंग में 11 बजे से एंड 12:45 तक रहेगा। पौन घंटे का ये webinar रहने वाला है। Free में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पार्टिसिपेट को ई Certificate दिया जाएगा। यहाँ आपको स्पीकर रहेंगे doctor Shri Krishna sir and apply link का ऑप्शन दिया गया है। इसके द्वारा आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। अपने कुछ बेसिक से इंफॉर्मेशन देकर आपको ये फॉर्म फिल करना है, जिसमें आपको फर्स्ट आपका नाम लिखना है और ईमेल आईडी देनी है। सही ईमेल आईडी दीजिए क्योंकि ईमेल पे आपको लिंक प्रोवाइड की जाएगी। जूम मीटिंग के द्वारा ये webinar रहने वाला है और इनका यूट्यूब लिंक भी रहेगा, जिससे की लिंक आपको यहाँ पर इनके ब्लॉग पर मिल जाएगी। एंड आप ये webinar इनके जूम मीटिंग के जरिए या यूट्यूब लिंक के द्वारा कर सकते हैं। इसके बाद आपको नाम, जेंडर, डेजिग्नेशन में अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट डाल सकते हैं। डिपार्टमेंट, यहाँ पर कोर्स क्या स्टडी कर रहे हैं वो यहाँ पर आपको मेंशन करनी है। कॉलेज यूनिवर्सिटी का नेम, इस यहाँ पर सिटी स्टेट कंट्री का नाम डालना है। कॉन्टेक्ट नंबर एंड आप कौन सी language यहाँ पर प्रेफर करते हैं, आपकी मदर टंग क्या है, हिंदी इंग्लिश जो भी है आप यहाँ पर फील कर सकते हैं। एंड आप कौन कौन सी language जानते हैं उसके बारे में भी आप डाल सकते हैं।
And would you like to attend more program, इनके आप ऑर्गेनाइजेशन द्वारा रखे गए और यहाँ पर वेबिनार्स या वर्कशॉप अटेंड करना चाहते हैं तो येस पर टिक कर सकते हैं। बाकी अगर आप इंटरेस्टेड नहीं है तो नो पर टिक करिएगा। और अगर आप कोई टॉपिक टॉपिक के बारे में सजेस्ट करना चाहते हैं आने वाले फ्यूचर में webinar के लिए तो उस टॉपिक को यहाँ पर डाल करके सबमिट कर सकते हैं इस फॉर्म को फिल करके। अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज़रूर इस webinar को अटेंड करिए। पौन घंटे का webinar रहेगा 20 नवंबर 2024 को सुबह मॉर्निंग में 11 बजे एंड इसमें आपको Certificate भी प्रोवाइड किया जाएगा। अब चलते हैं हमारे Quiz कंपटीशन की ओर। Quiz Quiz कंपटीशन की लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Apply Link पर क्लिक करने पे आप हमारी साइट Saini Ji पर विजिट करेंगे। books and authors का Online nationallevel Quiz रखा गया है। Department of library information science and Jagarlamudi Kuppuswamy Chowdary college Guntur द्वारा रखा जा रहा है। अबाउट द Quiz कंपटीशन की बात करें, on the occasion of fifty seventh national library week celebrate किया जा रहा है 14 नवंबर से 20 नवंबर के बीच। इसी ओकेशन पर national level online book and authors का Quiz रखा गया है जो 15 नवंबर 2024 को स्टार्ट किया गया था। 18 नवंबर 2024 लास्ट डेट रहेगी इस Quiz की। Free में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सभी पार्टिसिपेट को ई Certificate दिया जाएगा। 60% या उससे ज़्यादा स्कोर करने पे गूगल फॉर्म के जरिए आपको ये Quiz अटेंड करना होगा। Apply Link का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करिएगा, जहां से आपके पास कुछ इस तरह का गूगल फॉर्म खुलकर आएगा। Online है, books and authors के ऊपर यहाँ पर Quiz पूछे जाएंगे। nationallevel Quiz रहेगा। अपने कुछ बेसिक से इंफॉर्मेशन देनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपकी ईमेल आईडी, डेस्टिनेशन में सभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Professor, assistant professor, lecture, librarian, student, others, आप जो भी है सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद फ़ोन नंबर, आप पार्टिसिपेट का नाम, कॉलेज प्लेस का नेम, इसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। फर्स्ट में आपको books and authors के बारे में Quiz पूछे जाएंगे एंड सेकंड में विथ पिक्चर्स के साथ आपको एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोनों आपको सॉल्व करने हैं। Then आप अगर आप पास होते हैं, 60% स्कोर करते हैं, इस Certificate आपको ईमेल पे प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ क्वेश्चन आपके स्वैप रहेंगे, आगे पीछे रहेंगे। पहले आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अटेंड करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट कर आपका व्यू स्कोर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर व्यू एक्यूरेसी देख सकते हैं आपने किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर टिक किया है। यहाँ पर आप आपका स्कोर चेक नहीं कर पाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं आपने किस क्वेश्चन का क्या आंसर दिया है। अगर आप यहाँ पर 60% रिक्वायरमेंट है पासिंग के लिए कर लेते हैं या उससे ज़्यादा स्कोर, तो आपको ई Certificate ईमेल पर आ जाएगा। चलिए आपको Certification बता देते हैं किस तरह का रहेगा। ईमेल पे मुझे Certificate आ चुका है। यहाँ पर इस तरह से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। Certification आईडी भी रहेगी आपकी ईमेल आईडी पर ही, इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड पर क्लिक करके ये Certificate कुछ इस तरह का रहेगा। नाम के साथ साथ यहाँ पर इनके सिग्नेचर एंड लोगो भी रहेंगे। यहाँ पर ये competition, quiz competition, department of library information science, Jagarlamudi Kuppuswamy Chowdary college Guntur की ओर से रखा गया था। इस Certificate को आप एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी में यूज कर सकते हैं, अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे शेयर भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a good day.